नमस्कार, मैं Kailash Sharma, motor inspector. Road safety and motor vehicle regulation आज मैं नया टॉपिक में लेकर आया हूँ, लर्नर driving licence के बारे में। जब कभी किसी बच्चे की उम्र 16 साल हो जाती है और 18 साल हो जाती है तो उसके मन में हमेशा उत्सुकता रहती है कि मेरा driving licence कब बनेगा, ठीक है ना। लाइसेंस बनेगा तो लाइसेंस कैसे बनाया जाएगा, ठीक है ना, लाइसेंस का क्या प्रोसेस होगा। तो आज अपन उसके बारे में डिस्कस करेंगे कि जो लर्नर लाइसेंस है, लर्नर लाइसेंस के लिए न्यूनतम एज क्या होगी, लर्नर लाइसेंस कैसे बनाया जा सकता है, लर्नर लाइसेंस की वैलिडिटी क्या होगी और लर्नर लाइसेंस में क्या-क्या कंडीशन होगी गाड़ी ड्राइव करने के लिए। तो आज अपन उसके बारे में डिस्कस करेंगे। उस, उससे पहले कि वीडियो स्टार्ट करें, अगर पूर्व के मेरे वीडियो आपको पसंद आए और मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है या मेरे चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि इनसे संबंधित कोई भी जो नई वीडियो अपडेट्स होगा तुरंत आपको मिल सके। तो अपन स्टार्ट करते हैं अब learner driving licence. Motor vehicle act 1988 के सेक्शन 8 के अंदर और रूल 3 के अंदर, सेंट्रल motor vehicle रूल 1989 के रूल 3 के अंदर लर्नर लाइसेंस के बारे में बता रखा है कि भाई लर्नर लाइसेंस कैसे बनाया जाएगा, लर्नर लाइसेंस का प्रोसेस क्या है, लर्नर, लर्नर लाइसेंस के प्रोविजंस क्या-क्या होते हैं। हाल ही में मेरे द्वारा Parivan Sandarshika का सेकंड एडिशन लॉन्च किया गया है, जिसके अंदर राजस्थान ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट से संबंधित महत्वपूर्ण आदेश, कार्यालय आदेश, परिपत्र, एडवाइजरी, केंद्र सरकार की अधिसूचनाएं, राज्य सरकार की अधिसूचनाएं आदि आदि का संकलन 30 जून 2000 तक का संकलन किया गया है। और यह जो संकलन है, यह संकलन जो विभाग के महत्वपूर्ण सेक्शंस होते हैं, जैसे कि registration, licence, permit, road safety, PUCC, Bharat stage, finance, enforcement, चालान आदि, ये जो सेक्शन है उन सेक्शन के सेक्शन वाइज इन आदेशों को जमाया गया है और डेट के डिसेंडिंग ऑर्डर के अंदर इनका संकलन किया गया है। अगर किसी को यह बुक की आवश्यकता हो, बुक चाहिए, तो यह बुक Amazon और Flipkart दोनों पर ऑनलाइन अवेलेबल है, जहां से आप मंगा सकते हैं। और इनके दोनों के जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं, जहां पर आप डायरेक्ट ओपन करके सीधा प्राप्त कर सकते हैं। अब रिक्वायरमेंट, लर्नर लाइसेंस बनाने के लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट होती है, क्या-क्या जरूरत होती है, लर्नर लाइसेंस कैसे बनाया जाता है। लर्नर लाइसेंस के लिए सबसे पहले proof of residence and age, यानी कि उम्र का और उसका एड्रेस प्रूफ होना चाहिए। Second, recent passport size photograph, current passport size photograph, medical certificate in form one A, central motor vehicle rule का एक फॉर्म वन ए होता है, उसके अंदर medical certificate in case of transport vehicle, यानी कि ट्रांसपोर्ट व्हीकल है तो ही मेडिकल सर्टिफिकेट की आवश्यकता है। अगर दूसरा जो नॉन ट्रांसपोर्ट व्हीकल के लिए लाइसेंस बनाना है तो उसके लिए मेडिकल सर्टिफिकेट की आवश्यकता नहीं है, उसमें ऑनलाइन आपको एक सेल्फ डिक्लेरेशन मेडिकल देना पड़ता है।
Third, medical certificate in form A and along with disability certificate in case of adapted vehicle, यानी कि आप एडेप्टेड व्हीकल का लाइसेंस बनाना चाहते हैं, यानी कि दिव्यांगजन व्यक्ति का लाइसेंस बनाते हैं, तो उस केस में आपका जो दिव्यांगजनता का जो मेडिकल सर्टिफिकेट है वो साथ में लगाना पड़ेगा। नेक्स्ट है old driving licence in case of transport vehicle, यानी कि आपको ट्रांसपोर्ट व्हीकल का लाइसेंस बनाना है तो उसके लिए आपके पास पहले से एलएमवी का लाइसेंस होना चाहिए एक साल पुराना, तो ही आप ट्रांसपोर्ट व्हीकल का लाइसेंस बना सकते हैं। तो लाइसेंस के लिए ये महत्वपूर्ण ये रिक्वायरमेंट रहती है। अब मिनिमम एज, ऐसे लाइसेंस बनाने की न्यूनतम उम्र है वो 18 वर्ष निर्धारित की गई है एक्ट के अंदर, लेकिन 16 वर्ष से लेके 18 वर्ष के बीच में मोटरसाइकिल बिलो 50 सीसी का आप driving licence बना सकते हैं, 16 वर्ष से ऊपर और 18 साल के बीच में, with consent of parent and guardian, यानी कि गार्जियन और पेरेंट की कंसेंट से आप मोटरसाइकिल बिलो 50 सीसी का driving licence बना सकते हैं। लेकिन यहाँ पे एक बात मैं आपको और बता दूं, आज की तारीख में भारतवर्ष में किसी भी वाहन मैन्युफैक्चर द्वारा बिलो 50 सीसी से नीचे की गाड़ी का मैन्युफैक्चर नहीं किया जा रहा है, तो इसलिए यह लाइसेंस नहीं बन सकता है आज की तारीख के अंदर। फिर है मोटरसाइकिल एंड एलएमवी, उसके लिए 18 ईयर मिनिमम एज होनी चाहिए। ट्रांसपोर्ट व्हीकल है जिसमें मीडियम और हैवी व्हीकल आ जाते हैं, उसके लिए मिनिमम एज 20 ईयर होती है, और एडेप्टेड व्हीकल का लाइसेंस है तो उसके लिए भी मिनिमम एज 18 ईयर। तो ये है एज के बारे में, मिनिमम एज क्या होनी चाहिए। फिर है How to apply, अब लर्नर लाइसेंस अप्लाई कैसे करना है। लर्नर लाइसेंस आप घर बैठे ई केवाईसी के द्वारा भी बना सकते हैं, यानी कि उसके लिए आपको संबंधित जो rto ऑफिस होता है, ठीक ना, ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट का ऑफिस होता है, वहां पे आपको जाने की जरूरत नहीं है। आप ई केवाईसी से घर बैठे लर्नर लाइसेंस प्राप्त कर सकते हैं। अब वो कैसे है वो अभी में अपन देखते हैं। Apply online on portal W W dot Sarathi dot Parivahan dot G O V dot in, यानी कि भारत सरकार की जो मोर्थ की वेबसाइट है Sarathi dot Parivahan dot G O V dot in, इस पे आप ऑनलाइन भी इस पे अप्लाई करना है आपको, और ऑफलाइन भी आपको इसी से वेबसाइट पे अप्लाई करना है। यानी कि भारतवर्ष में लगभग सभी विभागों में लाइसेंस का जो लाइसेंस की एप्लीकेशन है वह ऑनलाइन ही लगती है। अगर Aadhaar Aadhaar authenticated contactless services e KYC without going RTO, जैसे मैंने कहा कि अगर आपके पास आधार कार्ड है आपका तो आप ई केवाईसी से लाइसेंस बना सकते हैं, लेकिन पहले उसमें यह कंफर्म कर लें आधार कार्ड में आपका नाम बिल्कुल सही लिखा हो, आपके पिताजी का नाम सही लिखा हो, आपका एड्रेस और आपकी एज एग्जैक्ट लिखी हो, ठीक ना, और उसमें मोबाइल नंबर जो आप चाहते हैं वो मोबाइल नंबर आपके आधार से जुड़े हुए हो। अगर ये पांच चीजें आपके आधार कार्ड में हैं तो आप घर बैठे आप लर्नर लाइसेंस बना सकते हैं। नहीं तो पहले आप अपने आधार को अपडेट करवाइए, फिर आप लर्नर लाइसेंस बनाइए। तो इस केस में आपको संबंधित rto ऑफिस में आपको जाने की जरूरत नहीं रहती है। अब ई केवाईसी से लाइसेंस कैसे बनाते हैं, ठीक है ना, ई केवाईसी से और दोनों से ही, मतलब कि rto ऑफिस जाकर भी, दोनों केस में लाइसेंस कैसे बनाते हैं उसका प्रोसेस मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले जैसे मैंने कहा Sarathi dot Parivahan dot G O dot in की आप वेबसाइट खोलेंगे, ठीक है ना। यह वेबसाइट खोलते ही यहाँ पे एक कोने में आएगा लोगो अप्लाई लर्नर लाइसेंस, यानी कि लर्नर लाइसेंस कैसे अप्लाई करना है। तो यहाँ पे आप क्लिक करें। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको कैटेगरी पूछेगा कि आप कौन सी कैटेगरी में आते हैं, जनरल, ओबीसी, दिव्यांगजन, ठीक है ना। तो आप वो कैटेगरी सेलेक्ट कर लिए। उसके बाद सेलेक्ट कैटेगरी if required, यानी कि आप पहली बार लाइसेंस बना रहे हैं या आपका एलएमवी का लाइसेंस बना रहे हैं, बना हुआ है, या मोटरसाइकिल लाइसेंस बना हुआ है और एंडोर्समेंट करा रहे हैं, या एलएमवी का बनाया और ट्रांसपोर्ट व्हीकल का बना रहे हैं, तो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर ले application does not hold any driving licence, यानी कि अभी उसके पास कोई भी driving licence नहीं है, फ्रेश है। और एप्लीकेशन होल्ड driving licence, यानी उसके पास पूर्व में जैसे मोटरसाइकिल का लाइसेंस है और वो एलएमवी का बनाना चाहता है तो ये कैटेगरी सेलेक्ट हो जाएगी। और एप्लीकेशन होल्ड लर्नर लाइसेंस, यानी कि उसके पास ऑलरेडी एक लर्नर लाइसेंस बना है और वो खत्म हो गया लर्नर लाइसेंस, ठीक है ना, तो उस केस के अंदर ये कैटेगरी सेलेक्ट हो जाएगी। ये सेलेक्ट हो गई। सेलेक्ट होने के बाद आप अगर आधार कार्ड से ई केवाईसी लाइसेंस बनाना चाहते हैं तो सबमिट वाया आधार ऑथेंटिकेशन, और अगर आप आधार आपका सही नहीं बना हुआ है या आधार की जगह अन्य कोई आप एड्रेस प्रूफ लगाना चाहते हैं तो उस केस के अंदर सबमिट विदाउट आधार ऑथेंटिकेशन आपको सेलेक्ट करना है यहाँ पे, ठीक है ना। तो जैसे मैं यहाँ पे submit via Aadhaar authenticated select कर रहा हूँ, ठीक है ना। जैसे यहाँ आप क्लिक करोगे, ठीक है ना, आधार ऑथेंटिकेशन सेलेक्ट करोगे, जैसे राजस्थान आ गया, ठीक है ना। यहाँ पे आप आधार नंबर अपने आधार नंबर फीड कीजिए। फीड करते ही जनरेट ओटीपी, एक ओटीपी आएगा जो आधार के अंदर फोन नंबर है उसके ऊपर। यहाँ पे ओटीपी सेलेक्ट करिए, ठीक है ना। यहाँ पे आप अपनी कंसेंट दीजिए और इसको सबमिट कर दीजिए। सबमिट करने के बाद एक ये फॉर्म ओपन हो जाएगा, ठीक है ना। इस फॉर्म के अंदर स्टेट लिखा हुआ आ जाएगा, एप्लीकेंट नेम और ये जो डाटा है ये डाटा आधार से ऑटोमेटिक फैच हो जाएंगे, यानी आपको यहाँ पे कुछ फिल नहीं करना है, ठीक है ना। केवल यहाँ पे आपको चेक कर लेना है कि मेरा नाम, मेरी डेट ऑफ बर्थ, मेरे रीजन, रिलेशन नेम्स वगैरह यानी फादर्स नेम वगैरह, हाउस नेम वगैरह, एड्रेस वगैरह करेक्ट है या नहीं है, केवल आपको चेक करना है, ठीक है ना। चेक अगर आपका गलत है, आपको संशय है, तो पहले आप अपना आधार अपडेट करिए, फिर आगे प्रोसीड करिए। उसके बाद आगे आपको प्रोसीड करना है, ठीक है ना, आगे बढ़ना है। आगे बढ़ने के बाद एक ये पूरा फॉर्म फिर आपका खुल जाएगा, ठीक है ना, डिटेल में। उसके अंदर आपको सिर्फ चार पांच चीजें एंट्री करनी है, बाकी आपको कोई चीजें एंट्री नहीं करनी है। सबसे पहले आपका एप्लीकेंट नेम वगैरह वहां पे आ जाएंगे, ठीक है ना। इसमें आपको एक तो क्वालिफिकेशन आपको ऐड करनी पड़ेगी, क्योंकि वो आधार के अंदर नहीं होती है, इसलिए एक क्वालिफिकेशन वाले कॉलम में ऐड करना पड़ेगा आपको। एक सब सब डिस्ट्रिक्ट, इस कॉलम में आपको अपना सब डिस्ट्रिक्ट लिखना पड़ेगा। एक आ जाएगा आपका हाउस नंबर वगैरह सब, ये डाटा आधार से फैच हो जाएंगे बाकी, ठीक है ना। बाकी सारी चीजें आधार से फैच हो जाएगी। और जो रेड मार्क के अंदर है ये सारे मैंडेटरी फील्ड है, ये सारे मैंडेटरी फील्ड भरे हुए होने चाहिए। उसके बाद ये फिलअप हो गया। फिलअप होने के बाद आप इसमें से कौन सी कैटेगरी का लाइसेंस बनना चाहते हैं वो कैटेगरी सिलेक्ट कर लीजिए। जैसे मैंने यहाँ पे लाइट motor vehicle सिलेक्ट की, तो यहाँ पे लाइट motor vehicle सिलेक्ट करके फॉर्म सबमिट करेंगे। सबमिट करते ही आपके एक एप्लीकेशन नंबर जनरेट हो जाएंगे यहाँ पे। इसके बाद सारथी पोर्टल के अंदर आप लर्नर लाइसेंस से संबंधित कोई भी जो कार्रवाई करेंगे उसके लिए आपको ये एप्लीकेशन नंबर फिट करना पड़ेगा, यानी इस एप्लीकेशन नंबर से ही आपकी कार्रवाई होगी अब। तो इसलिए एप्लीकेशन नंबर ये आपके जो मोबाइल पे मोबाइल पे एसएमएस भी आपके आ जाएगा। एप्लीकेशन नंबर आ गए। एप्लीकेशन नंबर के आने के बाद आप एप्लीकेशन नंबर नेक्स्ट ओके कीजिए, यानी कि ओके है। ओके करने के बाद आप एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे डालिए, अपनी डेट ऑफ बर्थ डालिए और कैप्चा डालिए। कैप्चा डालने के बाद आगे आप सबमिट कीजिए। सबमिट करने के बाद अगर आपका ई केवाईसी से है लाइसेंस तो उस केस के अंदर यहाँ पे आपको यानी कि फिल एप्लीकेशन यानी कि एप्लीकेशन आपकी कंप्लीट हो गई है। अगर आपका ई केवाईसी से नहीं है तो जो ये मैंने फार्म बताया था उस फार्म में जो डाटा फैच नहीं हुआ है वो फार्म आपको अपने मैनुअली फिल करना है, अपने नाम पता वगैरह मोबाइल नंबर वगैरह सारे, बाकी प्रोसेस सेम है, ठीक है ना। उसके बाद एप्लीकेशन फिल हो गया आपका, कंप्लीटेड हो गया। उसके बाद है आपको अपलोड डॉक्यूमेंट, यानी कि आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं। लेकिन अगर आपने ई केवाईसी से किया है, आधार ऑथेंटिकेटेड किया है, तो आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपके आधार से डेटा आपका फैच हो गया आधार नंबर से, तो ये उसके लिए जरूरी है नहीं। और अगर आपका आधार ऑथेंटिकेटेड नहीं है उस केस में आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना पड़ेगा, तो to be done by applicant ये। उसके बाद to be done by applicant upload photo and signature, यानी कि आपको फोटो और सिग्नेचर भी आपके अपलोड करने पड़ेंगे एप्लीकेंट के।
और फीस फीस भी आपको फीस दोनों केस में देनी पड़ेगी, आधार ई के वाई सी है तो भी और उस केस के अंदर भी। तो जैसे मैंने अब यहाँ पे क्लिक कर लिया एप्लीकेंट, ठीक है ना, इस केस के अंदर यहाँ पे क्लिक कर लिया डॉक्यूमेंट अपलोड के लिए, ठीक है ना। जो ही आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद अपलोड डॉक्यूमेंट का आ जाएगा। अब इसमें आप क्या डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे वो आप देख लीजिए। सबसे पहले यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट करने के बाद डॉक्यूमेंट आ जाएगा, कौन सा डॉक्यूमेंट आप अपलोड कर रहे हैं, ठीक है ना। तो चूज है फाइल, अगर जो फाइल कोई वहाँ से आपको डेस्कटॉप से लेके आनी है आपके फाइल, ठीक है ना, फाइल ला सकते हो, फाइल चूज करके आप डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हो। जब डॉक्यूमेंट अपलोड हो जाए, ठीक है ना, कि अब किस केस में जब ई के वाई सी नहीं हो तब डॉक्यूमेंट अपलोड होने के बाद आप सबमिट कर दीजिए। सबमिट होते ही इसके बाद आ जाएगा आपका फीस का ऑप्शन, यानी कि अब आपको फीस पे करनी है। फीस के लिए आप जो पहले पेमेंट का ऑप्शन आया था उस पर क्लिक करेंगे तो आपको ये एप्लीकेशन नंबर वगैरह आ जाएगा। फीस के लिए यहाँ पे आपको मोटरसाइकिल विद गियर बनाने ये फीस आ गई, लाइट मोटर व्हीकल है तो उसके लिए ये फीस आ गई, जैसे थ्री फिफ्टी रुपीज हो गए, ये थ्री फिफ्टी कैप्चर कीजिए और गेटवे बैंक वगैरह आप सेलेक्ट करेंगे तो आपके जो फीस का ऑप्शन खुल जाएगा। फीस का ऑप्शन आप जो स्टेट गवर्नमेंट के जो पे मैनेजमेंट के जो भी सिस्टम है, यानी कि जैसे राजस्थान की बात करें तो राजस्थान से ई ग्रास के द्वारा पेमेंट, गवर्नमेंट का जो पेमेंट है वो ई ग्रास के द्वारा जमा होता है, तो ई ग्रास की साइट यहाँ पे ओपन हो जाएगी, है ना। और ई ग्रास की साइट के अंदर आप पेमेंट की जो भी फॉर्मेलिटी है आप पूरी कर ले आप। जब आपका पेमेंट हो जाएगा कंप्लीट, तो यानी कि आपका क्या क्या कंप्लीट हो गया, फार्म आपका कंप्लीट हो गया, अपलोड डॉक्यूमेंट एग्जेम्प्टेड क्यों बता रहा है, क्योंकि अपन ने ई के वाई सी से किया है यहाँ पे। Upload photo and signature completed हो गया, फीस कंप्लीटेड हो गई, एल एल स्लॉट एग्जेम्प्टेड, यानी कि अगर आप ई के वाई सी करेंगे तो एल एल स्लॉट यानी कि लर्निंग लाइसेंस का स्लॉट नहीं लेना है, मतलब कि जब आप rto ऑफिस जाएंगे, ठीक ना, तो जाने के लिए आपको पहले से स्लॉट लेना पड़ेगा, यानी डेट और टाइम आपको लेना पड़ेगा। ई के वाई सी में जाना नहीं है तो जरूरत नहीं है, और अगर नहीं है तो फिर आपको ये स्लॉट लेना पड़ेगा। ये स्लॉट लेने के बाद वो का वो फीस का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक ना, फीस का ऑप्शन आके आपको यहाँ पे ये फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। जब फॉर्म कंप्लीट हो जाए, ये सारा सबमिट हो जाए, सबमिट होने के बाद में आपको एक ये स्क्रीन ओपन होगी, उसमें लिखा हुआ आएगा watching of road safety tutorial is mandatory, यानी कि कंप्लीट फीस हो गया, फॉर्म सबमिट हो गया। सबमिट होने के बाद अगर ई के वाई सी से भरा है तो आप सीधे road safety के एक वीडियो के ऊपर आप आ जाएंगे, और अगर आपका ई के वाई सी से नहीं है तो फॉर्म भरने के बाद जिस दिन का स्लॉट मिला है उस स्लॉट वाले दिन आपको संबंधित rto ऑफिस में जाना पड़ेगा। वहां जाने के बाद आपको अपने जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है, यानी आधार कार्ड है या और जो भी कोई आपने एड्रेस प्रूफ या एज का जो प्रूफ लगाया है वो प्रूफ आपको साथ में लेके जाना है। वहां पे आपके जो डॉक्यूमेंट की स्क्रूटनिंग की जाएगी, स्क्रूटनिंग होगी, स्क्रूटनिंग होने के बाद आपकी बायोमेट्रिक होगी, यानी कि आपके सिग्नेचर और फोटो वहां पे कैप्चर्स होंगे। उसके बाद आपको आपकी ये फॉर्म की जो फॉर्मेलिटीज है वो कंप्लीट होगी। जब वहाँ पे बायोमेट्रिक हो जाएगी, बायोमेट्रिक होने के बाद आप इस स्टेज पे यहाँ पे पहुँच जाओगे, यानी कि watching of road safety tutorial is mandatory. यहाँ पे जो ही आप क्लिक करोगे, क्लिक करते ही एक वीडियो का ऑप्शन खुल जाएगा। इस वीडियो के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको एक road safety से संबंधित वीडियो चालू हो जाएगा ये, ठीक है ना। यह वीडियो टोटल थर्टी मिनट का वीडियो है, ठीक है ना। थर्टी मिनट के वीडियो में आपको मिनिमम आठ मिनट का वीडियो है वो आपको देखना कंपलसरी है। यानी कि आपको जैसे चार मिनट का देख लिया, थोड़ा इंटरप्ट वगैरह हो गए, तो उसके वापस आगे चार मिनट का और देखना है, ठीक है ना। तो टोटल थर्टी मिनट में से आठ मिनट का जो road safety का ये वीडियो है वो आपको देखना मस्ट है। जब आपको वीडियो कंप्लीट हो जाए, कंप्लीट होने के बाद आप you successfully view the tutorial, now proceed for L L test, यानी वीडियो देख लिया, वीडियो देखने के बाद आप लर्निंग लाइसेंस के लिए टेस्ट के लिए आपको तैयार रहना है। अब टेस्ट के लिए आप टेस्ट के लिए टोटल ट्वेंटी क्वेश्चन आपको road safety से संबंधित आपसे पूछे जाते हैं। ट्वेंटी क्वेश्चन में से, ठीक है ना, सारे जो क्वेश्चन है वो लगभग इस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है ना, मल्टीपल चॉइस वाले क्वेश्चन होते हैं। तो ट्वेंटी क्वेश्चन में से आपको मिनिमम ट्वेल्व क्वेश्चन आपको राइट करने पड़ते हैं, तो आप पास होंगे। अगर आपने ट्वेल्व क्वेश्चन राइट नहीं किए उसमें से तो आप फेल हो जाएंगे। फेल होने के बाद आपको सात दिन पश्चात वापस आपको रीटेस्ट के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। वापस आपको रीटेस्ट की फीस जमा करानी पड़ेगी पचास रुपए, फीस जमा करा के आपको वापस टेस्ट देना पड़ेगा। तो इसलिए आप ये टेस्ट देने से पहले आप जो मैंने शुरुआत में जो सारथी की साइट बताई थी, उस साइट के अंदर साइट के अंदर एक मॉक टेस्ट ऑप्शन दे रखा है। वहाँ पे खूब सारे ऐसे क्वेश्चन जो आते हैं वो क्वेश्चन दे रखे हैं। तो आप मॉक टेस्ट पे दो तीन चार बार टेस्ट देके आप प्रैक्टिस कर लीजिए कि road safety से संबंधित किस टाइप से क्वेश्चन आते हैं। तो ये वो पहले आप जरूर करें, उसके बाद इस टेस्ट पे आए। नहीं तो होगा कि आपने सारी फॉर्मेलिटी कर ली और टेस्ट में फेल हो गए तो आपको वापस वो फीस से वापस आपको सात दिन बाद कार्रवाई करनी पड़ेगी। तो आप जो ही टेस्ट खोलोगे, टेस्ट के लिए आप जो क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन में आप ध्यान रखना, क्वेश्चन के लिए प्रत्येक क्वेश्चन के लिए 20 सेकंड होते हैं, ठीक है ना। 20 सेकंड के अंदर अंदर क्वेश्चन का आंसर देना होता है। 20 सेकंड में अगर आपने क्वेश्चन का आंसर नहीं दिया तो नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाएगा। तो इसलिए पहले इसको आप पूरा मॉक टेस्ट जो दे रखा है वहां पे, वहां पे आप टेस्ट कर ले। टेस्ट कंप्लीट हो गया, टेस्ट करने के बाद आपका साथ में हाथों हाथ रिजल्ट आ जाएगा, यानी कि आप पास हुए या फेल हुए, ठीक है ना। अगर आप पास हुए हैं, पास होते ही आपका जो लर्निंग लाइसेंस का प्रोसेस कंप्लीट हो गया, कंप्लीट होते हुए लर्निंग लाइसेंस प्रिंट के अंदर चला जाता है।
यानी कि आपका लर्निंग लाइसेंस, उसके बाद आपके ऊपर मोबाइल के ऊपर एक मैसेज आ जाएगा। मैसेज के अंदर आप लर्निंग लाइसेंस का प्रिंट का पीडीएफ फॉर्म पीडीएफ फॉर्म ले सकते हैं, पीडीएफ रूप में आप वो ले सकते हैं। तो इस प्रकार से आपका लाइसेंस का, लर्निंग लाइसेंस का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाता है। इसमें महत्वपूर्ण बात क्या है, ई के वाई सी से करोगे तो आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, डॉक्यूमेंट अपलोड करने की जरूरत नहीं है, केवल आपको फीस भरनी है और कुछ नहीं करना। और फीस भरनी है, यूट्यूब का road safety का ट्यूटोरियल देखना है और टेस्ट देना है। अगर आप ई के वाई सी से नहीं करते हो, ई के वाई सी नहीं करते हो तो आपको फार्म भरना है, फार्म भर के आपको संबंधित rto ऑफिस में जाना है, rto ऑफिस में आपके डॉक्यूमेंट की स्क्रूटनी करानी है, स्क्रूटनी कराने के बाद आपके बायोमेट्रिक्स लेनी है, करवानी है आपको, बायोमेट्रिक के बाद आपको road safety का वीडियो देखना है और road safety वीडियो के बाद में आपको टेस्ट देना है, तब जाके आपका लाइसेंस का प्रोसेस पूरा होता है। अब आपका लाइसेंस बन गया, अब लाइसेंस से आप किस टाइप से गाड़ी चला सकते हैं, ये नहीं कि आपका लर्नर लाइसेंस बन गया तो आपका driving licence नहीं है, यह केवल सरकार ने आपको सीखने के लिए अनुमति दी है कि अब आप गाड़ी सीख सकते हो, गाड़ी की स्टीयरिंग पर बैठ सकते हो। और बैठने के लिए क्या कंडीशन है, कंडीशन टू ड्राइव व्हीकल, यानी कि व्हीकल चलाने के लिए क्या कंडीशन है। सबसे पहला, accompanied by an instructor holding an effective driving licence, यानी कि आप स्टीयरिंग पे बैठे हो तो आपके पास में एक ट्रेंड driving licence होल्डर आपका बैठा हुआ होना चाहिए, पर्सन बैठा होना चाहिए जिसके पास के इफेक्टिव driving licence हो। Second, painted L as shown in image in the front and rear of the vehicle, यानी कि व्हीकल के आगे व पीछे इस टाइप से एल का मार्क लगा हुआ होना चाहिए, जिससे कि सड़क पे चलने वाले दूसरे जो रोड यूजर है उनको मालूम चल सके कि यह गाड़ी सीख रहा है। तो इस कंडीशन के साथ आप गाड़ी चला सकते हैं, आप अकेले गाड़ी नहीं चला सकते हैं। अब इसकी वैलिडिटी, यानी कि लर्नर लाइसेंस बना लिया, अब पक्का कब बनेगा लाइसेंस, तो पक्के लाइसेंस के लिए लर्नर लाइसेंस बनाने के 30 दिन बाद और 180 दिन से पहले आप परमानेंट driving licence के लिए अप्लाई कर सकते हैं। परमानेंट driving licence के लिए आपको ई के वाई सी का प्रोसेस वहाँ पे नहीं होगा, क्योंकि वो आपको, आपको टेस्ट के लिए संबंधित rto ऑफिस जाना पड़ेगा। फॉर्म आपका ऑनलाइन फिलअप हो जाएगा पूरा, ऑनलाइन फॉर्म फिल करिए, फिल करके यहाँ पे स्लॉट लीजिए, टाइम लीजिए और उस दिन आपको संबंधित rto ऑफिस में ड्राइविंग टेस्ट के लिए आपको जाना पड़ेगा। साथियों, ये थी लर्नर लाइसेंस के बारे में मैंने जानकारी देने की कोशिश की है। आशा करता हूँ कि मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा इसको शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you. जय हिंद, जय भारत।